हेलो फ्रेंट्स विल्कम तु दीशा क्लास आज हम देख रहे हैं फर्स्ट और सेकेंड स्टैंडर्ड के मैच्स के एडिशन अं सब्ट्रेक्शन के सम तो एडिशन करते समय हमें हमें हांड़ेट टैंस और यूनिट तो अगर टू डीजित रहेगा तो टैंस अन यूनिट तो 5 प्लस 3, 5 प्लस 3, 5, 6, 7, 8 तो यहां पर आंसर हमें लिखना है 8, 1 प्लस 2, 3, 3 प्लस 1, 4 यह हो गया हमारा फर्स्ट बारा सम तो दिख चलो तो स्टार्ट करते हैं सेकेंड वन, 7 प्लस 2, 8, 7 के आगे आपको टू फिंगर्स काउंट करनें, आप्टर 7, 2 फिंगर्स, 7, 8 तो यहां पर आपको लिखना है 9, 0 में कोई भी नंबर हम एड करते हैं तो अंसर वही नंबर आता है, इसके लिए 1 में अगर हम 0 एड करते हैं तो अंसर आता है हमारा 1, 2 प्लस 3, 5, 2 के बाद हमें 3 फिंगर्स काउंट करने हैं, आफ्टर 2, 3 फिंगर्स, 4, 5, sorry, 3, 4, 5, यह ह हमारा आंसर है, थर्ड, 3 प्लस 5, 5, 6, 7, 8, 1 प्लस 3, 4, 1 प्लस 2, 3, यह हो गया हमारे अडिशन के सम, तो चलो अभी हम देखते हैं सब्टरक्शन के सम, तो सब्टरक्शन में हमें 100 टैंक्स यूनिट 3 डीजिट रहेगा तो तो फिर सी स्टार्ट हमें यूनिट से ही करना है 5 में से 1, take 5 finger and 1 close, 5 finger आपको लेना है और उसमें से 1 close करना है, तो हमारा आंसर आता है 4, 6, minus 3, take 6 fingers and 3 close, तो हमारा आंसर आएगा 3, 4, 4, minus 2, तो आंसर आता है हमारा 2, ओके, 7 में से अगर जीदो जाता है, addition और subtraction में वही नमबर नीचा आएगा, तो 7 में से अगर जीदो जाता है, तो आंसर आता है, हमारा वही नमबर मतलब 7, 6 में से 3, minus, take 6 finger, close 3, finger, तो आंसर आता है हमारा 3, 2 में से 8 में से 2, minus करना है, तो हमारा आंसर आता है 6, 3rd sum, 8 में से 5, after 5, up to 8, ऐसे करना है, तो otherwise आप ले सकते हो fingers, 8 fingers and then close 5, नहीं तो आपको ऐसे करना है, after 5 से 8 तक हमें count करना है, after 5, 6, 7, 8, तो हमारा आंसर आया 3, after 3, till 9 तक हमें count करना है, after 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9, तो हमारा आंसर आया 6, after 4, count till 9, तो हमारा आंसर आता है 5, यह हो गया हमारा last वादा sum, Hello friends, welcome to Disha class, तो चलिए आज हम second standard के carry over और वाराइं की sum देख रहे हैं, तो first sum यहाँ पे मैंने solve करके रखा है, तो हमें start करना है 100, 10s और unit से, तो 100, 10s और unit से, अगर हम unit से start करते हैं, तो 7 plus 3 हमारा 10 हो जाता है, तो 10 का यहाँ पे 0 लिखना है, और 1 हमें carry करना है, तो 1 plus 5, 6, 6 plus 4, 6 plus 8, 14 होता है, 6 के आगे आपको 8 fingers count करना है, तो हमारा answer रता है 14, तो 4 यहाँ पे लिखा, और 1 फिर से carry हुआ, तो 1 plus 3, 4, and 4 plus 1, 5, इस तरह से हमारा first sum complete हुआ, तो 2nd लिखते हैं, 9 plus 2, 11, 11 का 1 यहाँ पे, फिर से 1 carry हुआ, 1 plus 0, plus 8, answer आता है 9, and 4 plus 4, हमारा answer आता है 8, ओके, तो 3rd, 8 plus 8, 8 के आगे 8 fingers हमें count करना है, तो हमारा answer आता है 16, तो यहाँ पे 6 हमें यहाँ पे लिखना है, और 1 यहाँ पे carry करना है, तो 1 plus 6, 7, 7 plus 2, 8 and 9, 3 plus 4, 5, 5, 6, 7, 8 and 9, यह हो गए हमारे addition के sum,